Good morning friends, I am Sandeep Kumar Reddy from Ingenious Competitive Training Academy. आज हम लोग डिस्कस करेंगे army GD previous year examination paper. ये जितने भी क्वेश्चन पेपर्स हैं हम ओरिजिनल पेपर्स को टाइप किए हैं और हम कुछ क्वेश्चन पेपर्स मेरे पास पड़े हुए हैं और उनको near about ten to fifteen question papers होंगे। उनको हम डिस्कस करने के बाद जो एक्सपेक्टेड रहेगा थर्टीथ ऑफ जनवरी 2022 को जो एग्जामिनेशन होगा वो पेपर्स डिस्कस करेंगे। उनकी पीडीएफ आपको अपलोड किया जाएगा टेलीग्राम पर। आप अपना दोस्तों को भी शेयर करिए, एग्ज़ाम दीजिए, उसके बाद उसका जो सोल्यूशन है हम आपको इसके अंदर डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं, इनके अंदर क्या-क्या सवाल दिए गए हैं। बाकी हम आप लोगों को ये पूरा प्रीमियर होता रहेगा हर दिन शाम में सात बजे, ये आपको प्रीमियर हर दिन का जितने भी क्वेश्चन पेपर्स हैं हम आपको अपलोड कर देंगे। तो उसके बाद जो पीडीएफ्स है वो आप ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा मेरे टेलीग्राम से। स्टार्टिंग में अगर देखा जाए जो सवाल दिए गए हैं जीके की, कैपिटल ऑफ मिजोरम की बात कर रहा है जो कि आइजवाल है दोस्तों। और बाकी बिहार अलग सिटी अलग स्टेट है और मध्य प्रदेश तो मतलब ही नहीं बनता। तो यहाँ पे जो मिजोरम की जो कैपिटल है वो आइजवाल है दोस्तों। यहाँ चिल्का लेक कहाँ पर है? चिल्का लेक की बात कर रहा है ये, I am sorry, Chilka lake जो है ओडिशा में आप देख सकते हो, सबसे ज़्यादा साल्ट आप यहीं पे पाया जाता है। सो ओडिशा में सबसे ज़्यादा इस चिल्का लेक साल्टेस्ट लेक कह सकते हैं। और यहाँ पे आपको आईएनएस चिल्का जो कि नेवल सेंटर है, ट्रेनिंग सेंटर सेलर्स का, वहाँ आपको देखने को मिलेगा। और बात करें which is known as the land of midnight sun, midnight sun की बात कर रहा है। और मैं आपको एक सवाल पूछूं, ऐसे कौन सा largest man made lake in India, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। किस जगह को लैंड ऑफ मिडनाइट सन के नाम पे जाना जाते हैं? तो यहाँ पे जो नॉर्वे को लैंड ऑफ मिडनाइट सन के नाम पे जाना जाते हैं। राइजिंग सन की बात करें तो जापान को बताना पड़ेगा, बाकी नॉर्वे को मिडनाइट सन कह सकते हैं। The main city of Kashmir valley क्या है, जो कि श्रीनगर है दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट है। और बात करें यहाँ पे अर्जुना अवार्ड जो है किस लिए दिया जाता है, ये जो दिया जाता है वो Arjuna award outstanding sports person के लिए दिया जाता है। अगर मैं यहाँ कश्मीर वैली जो श्रीनगर के अंदर आप देख सकते हो, वहाँ पे एक लेक है, इंपॉर्टेंट लेक है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।
ये अर्जुना जो अवार्ड है ये 1961 से दिया जा रहा है। उसी 1961 में सरोजनी नायडू जो कि यूनाइटेड प्रोविंस का गवर्नर बनी थी और उसी टाइम पे गोवा का लिबरेशन हुआ फ्रॉम the Portuguese, उनसे आज़ाद हुआ। उस टाइम पे आर्मी वालों को भेजकर ऑपरेशन विजय जो हुआ था वहाँ से उनको छुटकारा पाया गया है फ्रॉम the Portuguese. अगला देखिए, बिहू ट्रेडिशनल डांस है दोस्तों, ये आप असम में देख सकते हो। तीन बार होता है साल में, और वो क्या है, बागोली बिहू, रंगोली बिहू करके तीन बार होता है। बिहू ट्रेडिशनल डांस पे आप देख सकते हो। इस तरह का तीन फेस्टिवल होते हैं असम के अंदर। लंदन जो है कौन सा नदी के तट पर है वो सवाल पूछा जा रहा है, जो कि थेम्स नदी है दोस्तों। वहाँ पे आप लंदन को देख सकते हो और अलग-अलग जगह है, जो कि इराक टाइग्रिस नदी के किनारे पर है, अब इजिप्ट जो है नाइल नदी के किनारे पर है, और सियानी जो है पेरिस नदी के, पेरिस जो पेरिस जो है सियानी नदी के किनारे पर है। ये आप सब देख सकते हो। By using a map you can find, क्या आप खोज कर सकते हो आराम से, डिस्टेंस पता कर सकते हो, डायरेक्शन पता कर सकते हो, एल्टीट्यूड, ये तीनों आप आराम से मेजर कर सकते हैं। डीपेस्ट ओशन क्या है समंदर के अंदर, पैसिफिक ओशन जो है काफ़ी डीपेस्ट है दोस्तों। और बात करें मैरियाना ट्रेंच है जिस जगह जहाँ पे काफ़ी डीपेस्ट आप देख सकते हो। अरेबियन ओशन जो है ये हमारे इंडिया की वेस्ट साइड में आप देख सकते हो। India liberated Goa from the Portuguese, जैसा अभी मैंने बताया 1961 में ऑपरेशन विजय वहाँ पे लागू किया गया था, आर्मी वाले जाके पोर्चुगीज वालों को भगा दिया। अब बात करें Paris is situated on the bank of river, जो कि सियानी नदी के तट पर आप पेरिस देख सकते हो दोस्तों। अब बात करें कि थेम्स जो कि लंदन सिटी जो है थेम्स नदी के तट पर है। अब बात करें कि सो यहाँ पे वोल्गा जो है ये रिवर के तट पर क्या है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नेशनल बोटानिकल गार्डन ये कहाँ पर देखने को मिलेगा? ये जो बोटानिकल गार्डन है लखनऊ में आप देख सकते हो। और मैं बात करूँ कहाँ पे लैक रिसर्च इंस्टीट्यूट है, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। जो लैक रिसर्च इंस्टीट्यूट इंडिया में किधर है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना।
एच वन एन वन एक स्वाइन फ्लू है दोस्तों, सुअरों से फैलता है, बाकी काफ तो मतलब ही नहीं बनता। और बर्ड फ्लू जो है सभी जानते हैं पक्षियों से हो जाता है। और कितने स्पोक्स होते हैं अशोका व्हील के अंदर, ये सवाल जब मैं नेवी एम ई आर एग्जामिनेशन दिया 2003 में, तब भी ये सवाल हमसे पूछा गया था। कुल मिला के 24 होते हैं। अशोकन रॉक एडिक्ट्स इंडिकेट करता है जो कि व्हील ऑफ प्रोग्रेस कह सकते हैं। और नेशनल एम्बलम ऑफ इंडिया की बात कर रहा है जो कि लाइन कैपिटल ऑफ अशोका, इसको हम लोग as a national emblem of India adopt किया गया है। बाकी बंगाल टाइगर जो है अपना एनिमल है दोस्तों, पूर्ण कुंभ आंध्र प्रदेश की जो सिंबल है, और साथ में अशोका व्हील जो प्रोग्रेस का इंडिकेट करता है दोस्तों। अब बात करें कि जनरल साइंस की, हम जनरल नॉलेज डिस्कस कर लिए, जनरल साइंस की बात करते हैं। इंपॉर्टेंट ओर ऑफ एल्यूमिनियम की बात कर रहा है जो कि बॉक्साइट है दोस्तों। अब गैलीना किसका ओर है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। क्यूप्राइट जो कि कॉपर का है दोस्तों। कैल्साइट किसका है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। ऐसे अलग-अलग ओर्स हैं। मैग्नेटाइट जो कि हेमाटाइट जो है फेरस का ओर है। अगर बात करें मर्क्यूरी का, जो जिस पत्थर से लिया जाता है उसको ओर कहते हैं, वो है cinnabar. In fireworks the green flame is produced because of, जब आप कोई भी पटाखे फोड़ते हो तो कहीं कहीं अलग-अलग कलर्स आप देख सकते हो। यहाँ जो ग्रीन फ्लेम है वो आप देख सकते हो बेरियम की वजह से। बाकी यहाँ मर्क्यूरी का कोई मतलब नहीं है, मर्क्यूरी का हम लोग फ्लोरोसेंट बल्ब के अंदर उसको कोट किया जाता है। Long distance photography is facilitated by infrared rays की वजह से हम आराम से ये जितने भी लॉन्ग डिस्टेंस फोटोग्राफी को आसान कर सकते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। Which among the following is not a gland, ये जो है स्टमक जो है ग्लैंड नहीं है। बाकी लिवर, किडनी, पैंक्रियास ये सब अलग-अलग किस्म के ग्लैंड्स है दोस्तों। अगर मैं एक बात करूं एंडोक्राइनिक ग्लैंड सबसे बड़ा क्या है, थायराइड है। अगर नॉर्मल ग्लैंड्स की बात करें तो कि लिवर है दोस्तों। तो अलग-अलग ग्लैंड्स है जो आपको पता होना ज़रूरी है। एविएशन फ्यूल जो है for jet aeroplanes consist of purified kerosene का इस्तेमाल करते हैं, जो आपको पता होना ज़रूरी है। जो एविएशन फ्यूल होता है वो जेट एरोप्लेन्स के अंदर वो किरोसिन का ना, यानी कि पेट्रोल बिल्कुल नहीं यूज़ करते हैं, यहाँ किरोसिन का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन प्यूरिफाई फॉर्म में रहता है वो। अब बात करें ओजोन लेयर जो कि upper part of the atmosphere, ये स्ट्रेटोस्फीयर में आप देख सकते हो The ozone layer जो है upper part of the atmosphere में आप देखने को मिलेगा। अल्ट्रावायलेट रेस आप से बचाता है ओजोन लेयर। स्ट्रेटोस्फीयर में आप देख सकते हो और बहुत ही इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है। इसका जो केमिकल फार्मूला है ओ थ्री। बाकी मैक्सिमम डेंसिटी जो कि पानी का चार डिग्री होता है दोस्तों, और इसकी वजह से इसको हम लोग कहते हैं एनामलस एक्सपेंशन ऑफ वाटर। और उसकी वजह से क्या होता है, ऊपर अगर लेक पूरा एकदम आइस हो गया तो नीचे पानी आपको देखने को मिलेगा। Which of the following disease usually spread through air? जो ट्यूबरकुलोसिस है, टीबी और कॉमन फ्लू, ये सब जो है हवा से फैलता है दोस्तों। प्लेग जो है चूहों से फैलता है। टाइफाइड जो कि साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरियम की वजह से, कलरा विब्रियो कलरा की वजह से फैलता है। अब बात करें weight of an average human brain, जो कि अपना जो ब्रेन का जो वेट रहेगा वो 1350 ग्राम्स देखने को मिलेगा। सलाइवा जो कि हम लोग जो लालाजल कहते हैं वो हेल्प करता है अपना डाइजेशन ऑफ फैट्स के लिए। अब बात करें टूथ विथ थ्री रूट्स, एक होता है मोलार और एक होता है प्री मोलार। मोलार यानी थ्री रूट्स देखने को मिलता है और प्री मोलार जिनके अंदर टू रूट्स देखने को मिलता है। जो भी विजडम टीथ होते हैं, जो बत्तीसवां दांत कहते हैं, वो मोलार है दोस्तों। ये सब वेस्टिजिनल आर्गान्स है। बत्तीसवां दांत, साथ में अपना जो निप्पल और साथ में अपना जो एंडो, जैसे कि हम लोग अपेंडिक्स ऑपरेशन होता है, वो ये सब वेस्टिजिनल ऑर्गान्स है जो कि मतलब नहीं बनता, उसका कोई लेन देन नहीं है। अब बात करें इंसिजर्स की, अगर हम फ्रूट को काटना हो, काटते हैं तो हम इंसिजर्स, ये इंसिजर्स कह रहे हैं इनका। कैनाइन एक कुत्ते वाले दांत होता है जो कि ड्रैकुला, इसको कैनाइन कहते हैं। सिंगल रूट, ऊपर दो नीचे दो, तो चार कैनाइन होते हैं। टू वन थ्री टू इनका एक वो होता है फॉर्मूला जो आपको पता होना ज़रूरी है, two one two three two one two three. तो अगला जो है typhoid is a disease of intestine. अब जब टाइफाइड हो जाता है तो आपको ज़्यादा और वॉमिटिंग हो जाते हैं, कभी-कभी क्या हो जाता है परफोरल टीयर भी होता है इंटेस्टाइन का, यानी आप ज़्यादा इन्फेक्शन होके इंटेस्टाइन्स में ख़राबी हो सकता है और आपका इंटेस्टाइन्स प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। बाकी लिवर जो कि सभी जानते हैं, लिवर लार्जेस्ट ग्लैंड है जिनको रीजनरेटिव कैपेसिटी आप देख सकते हो। लंग्स जो कि रेस्पिरेटरी यूज़ के लिए बहुत काम आता है, और जो स्टमक है जो सभी फूड को स्टोर करने के लिए अपना जितने भी वो आपको हेल्प करता है। डाइजेशन में जो हेल्प करता है वो इंटेस्टाइन ही हेल्प करता है, और डाइजेशन ठीक से नहीं होगा, इंटेस्टाइनल परफोरेशन हो जाएगा, जिसकी वजह से आपको थायराइड प्रॉब्लम हो सकता है। काउ मिल्क जो है is a rich source of vitamin twelve, यहाँ ट्वेल्व नहीं, दैट इज़ बी ट्वेल्व, यानी साइनोकोबालामिन होता है दोस्तों। और विटामिन ए रेटिनॉल जो कि कैरेट्स में पाया जाता है। Vitamin B, B complex vitamin, अलग अलग विटामिन्स होते हैं, B three niacin, B one, B two और B six, B twelve, B nine, ये अलग अलग विटामिन्स होते हैं बी कॉम्प्लेक्स के। विटामिन सी यानी एस्कॉर्बिक एसिड होता है, जो कि आप साइट्रिक जितने भी फ्रूट्स हैं उनमें आपको देखने को मिलेगा। अब बात करें which one of the following is a mixed fertiliser, nitrogen, potassium and phosphorus, ये तीनों मिक्स्ड फर्टिलाइजर्स कहते हैं दोस्तों। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर को प्लाज्मा कहते हैं दोस्तों, ये आपको याद होना ज़रूरी है। अब लैपरोस्कोपी जो है is connected with the gynaecological operation के साथ ये कनेक्टेड रहेगा, जिनको हम लैपरोस्कोपी कहते हैं दोस्तों। The mammal which lays egg, जो अंडे देता है उस मैमल को हम लोग डक बिल्ड प्लेटिपस को कहते हैं दोस्तों, जो कि अंडा देता है, जो पानी में आपको डक की तरह आप देख सकते हो। ये लैप्रोस्कोपी जो है गायनेकोलॉजिकल सर्जरी के बारे में आप देख सकते हो। और the gas use to extinguish fire, जो कि कार्बन डाइऑक्साइड है दोस्तों, ये आग को बुझाने के लिए हम लोग इस गैस का इस्तेमाल करते हैं। और बात करें कि लाफिंग गैस, जो कि नाइट्रस ऑक्साइड होता है, ये लाफिंग गैस आपको पता होना ज़रूरी है। नाइट्रस ऑक्साइड एन टू ओ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और बच्चों को बात मानते नहीं है, उन लोगों को क्या करते हैं, लाफिंग गैस सुंघा के तो आराम से ये नाइट्रस ऑक्साइड से हेल्प के आराम से वो ट्रीटमेंट कर देते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड आग को बुझाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। सल्फर डाइऑक्साइड जो कि नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ये दोनों जो है एटमॉस्फेयर जो अपना सभी देखे होंगे, क्लाउड्स में रिएक्ट होके एसिड रेन्स आ जाते हैं। हाइड्रोजन पेरोक्साइड आप कोई भी घाव हो गया उसके ऊपर डालते ही पूरा फोम आ जाता है, वो चीज़ है दोस्तों। The most important ore of mercury क्या है? चिनाबार, जो से मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया है। बॉक्साइट जो कि एल्यूमिनियम का है दोस्तों। कैलामाइन, कैलामाइन और कैल्साइट किसका है आप जान सकते हैं। ये सब चीज़ें आप जीके के सवाल हैं और बाकी मैथमेटिक्स के मैंने काफ़ी क्वेश्चन पेपर्स पूरा डिस्कस कर दिया, आप जाके मेरा प्लेलिस्ट के अंदर चेक कर सकते हैं। मेरा अकेडमी का जो पेपर्स है उनके अंदर आप आराम से देख सकते हो। सो थैंक यू दोस्तों। ये जितने भी पेपर्स हैं ये सब प्रीवियस ईयर है तो मैं इस प्लेलिस्ट में डाल रहा हूँ, बाकी आप मेरा अकेडमी का प्लेलिस्ट में बहुत वीडियोस हैं आप देख सकते हो। थैंक यू दोस्तों। I am Sandeep Kumar Reddy from Engineers Competitive Training Academy. जय हिंद, जय भारत।